Hello everyone, welcome to Chandigarh Educators. तो आज हम यहाँ पे एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, utilization of ElectricalEnergy। Exams में like SSC JE, HPSSC JE और उसके बाद एनएचपीसी, पीएसयूज और भी अदर स्टेट में जितने भी स्टेट्स के एग्ज़ाम होते हैं उसमें बेसिकली, अ, इससे फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये जितने भी फील्ड हैं हर जगह हम क्या यूज कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी। जितने भी चैप्टर्स आपके सामने लिखवाए गए हैं ये हमारे सिलेबस के पार्ट हैं, ठीक है। इनसे बेसिकली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो टोटल इलेक्ट्रिक ड्राइव्स हमें मान लो मशीन में हमने कवर कर रखा है, बाकी आपके बचे 6 चैप्टर्स, इन चैप्टर्स के बारे में हमें यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। खैर, तो अब अगर हम बात करें सबसे पहले चैप्टर की, तो दैट इज व्हाट इल्यूमिनेशन। अगर हम बात करें सबसे पहले सब्जेक्ट की, सॉरी पहले चैप्टर की, तो that is what illumination. Electrical lighting, what is light? तो light is a type of electromagnetic radiation. Light एक ऐसी एनर्जी है, कैसी, किस टाइप की एनर्जी है? That is radiant energy. Light एक रेडिएंट एनर्जी है जो कि, जो कि कहाँ से निकलती है? जिस कोई हॉट बॉडी है, मतलब हम किसी ऑब्जेक्ट को जब गर्म करते हैं तो उसमें से एनर्जी निकलती है। कौन सी एनर्जी? रेडिएशन, काइंड ऑफ रेडिएशन। अब वो रेडिएशन दो टाइप के होते हैं। स्टार्टिंग में तो वो क्या क्रिएट करता है? हीटिंग क्रिएट करता है। स्टार्टिंग में क्या क्रिएट करता है? हीटिंग क्रिएट करता है, मतलब हीट होता है ठीक ठाक। एक लिमिट के बाद, जैसे आपने कोई ऑब्जेक्ट है उसको क्या किया आपने, हीट किया, ठीक है। तो अगर आपने उसे गर्म किया तो जब आप हीट करते हो तो थोड़ी देर तो चलो हीट होता है, बट मतलब हीट क्रिएट करेगा आसपास, बट एक टाइम के बाद पता है क्या होगा, उसमें से रेडिएशन निकलना स्टार्ट हो जाएँगे, और वो रेडिएशन जो होंगे वो बेसिकली क्या प्रोड्यूस करेंगे, लाइट प्रोड्यूस करेंगे। मतलब वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होंगी जो कि किसी ऑब्जेक्ट को देखने में आपकी हेल्प करने वाली हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक सिंपल डेफिनेशन पढ़ते हैं। Light is defined as the, as that part of radiant energy. देखो बहुत ढेर सारी एनर्जी रेडिएट हो रही है, किससे? हीटिंग ऑब्जेक्ट से, हॉट बॉडी से बहुत ढेर सारी एनर्जी रेडिएट हो रही है, बट उसमें से सिर्फ उस रेडिएंट एनर्जी को हम लाइट बोलेंगे जो कि किसी ऑब्जेक्ट को, किसी दूसरे ऑब्जेक्ट को देखने में हमारी हेल्प कर रहा है। क्या ये बात सबको क्लियर है? ढेर सारी रेडिएंट एनर्जी निकल रही है बस, बट हम सबको LightEnergy नहीं बोलेंगे, सबको लाइट नहीं बोलेंगे, हम सिर्फ उस पोर्शन को, उस हिस्से को लाइट बोलेंगे जो कि हमार, जो कि हमें किसी ऑब्जेक्ट को देखने में हेल्प कर रही है। क्या ये बात सबको क्लियर है क्या?
लाइट ट्रेवल करता है किस वेलोसिटी से? तो थ्री इंटू टेन के पावर एट। लाइट ट्रेवल करता है किस वेलोसिटी से? तो थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड। ये बात हमने पावर सिस्टम में भी पढ़ रखी है, बोलो हाँ या ना, कि जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो किस स्पीड से चलती है? थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो जो लाइट होती है वो किस स्पीड से चल रही है? थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकेंड। अच्छा, जब बात आती है कि अच्छा ठीक है, लाइट के सोर्सेज क्या-क्या हैं, तो लाइट के सोर्सेज हैं या तो देखो दो टाइप के सोर्स होते हैं, एक होता है नेचुरल सोर्स और एक होता है आर्टिफिशियल सोर्स। लाइट के सोर्स, अभी मैं इलेक्ट्रिसिटी में घुसा नहीं हूँ, याद, याद रखना। लाइट के दो टाइप के सोर्स होते हैं, एक होता है नेचुरल और एक होता है आर्टिफिशियल। अब देखो जरा, अच्छा ये लिख लिया ना सब लोगों ने, आगे बढ़ जाऊं मैं। जब आप, जब आप बेसिकली किसी बॉडी को, किसी ऑब्जेक्ट को गर्म करते हो, जब किसी ऑब्जेक्ट को गर्म करते हो तो क्या होता है? लाइट एमिट होता है, लाइट एमिट होता है। अब किसमें से कितना लाइट एमिट होगा, मतलब दो बॉडी साथ में है, दो ऑब्जेक्ट हॉट बॉडी साथ में है, तो दोनों में से किसमें ज्यादा लाइट क्रिएट होगा ये डिपेंड किस पे करेगा? उन दोनों के टेम्परेचर पे। बोलो हाँ या ना, जल्दी बोलो यार। दो ऑब्जेक्ट है उसको आप गर्म कर रहे हो, ठीक है, अब किससे ज्यादा लाइट क्रिएट होगा कहीं ना कहीं एक इस बात पे डिपेंड करता है कि कौन जा, किसका टेम्परेचर ज्यादा है, ठीक है ना। तो light emitted by source bodies depend upon what? Temperature of the body. Simple यार, जो लाइट है कितना इमिट करेगा बॉडी से, ये किस पे डिपेंड करेगा? टेम्परेचर पे। किसके टेम्परेचर पे? उस बॉडी के टेम्परेचर से जिससे आप एनर्जी रिलीज कराना चाहते हो, याद रखना कराना चाहते हो, ठीक है ना। खैर नेक्स्ट, उसके बाद क्या होता है, अगर टेम्परेचर आप उठाओगे, लाइक इंक्रीज करोगे, if the temperature of a body is raised, क्या होगा? It start emitting heat energy in the all direction. सबसे पहले जब गर्म करोगे तो पहले, पहले विजिबल स्पेक्ट्रम क्रिएट होगा या फिर पहले हीट एनर्जी क्रिएट होगी? तो क्या क्रिएट होगा? पहले हीट एनर्जी क्रिएट होगी, पहले हीट एनर्जी क्रिएट होगी, फिर फर्दर आप गर्म करते जाओगे तब LightEnergy क्रिएट होगी। क्या ये बात सबको क्लियर है? स्टार्टिंग में हीट एनर्जी क्रिएट होगी, फिर जब फर्दर आप गर्म करते जाओगे फिर क्या होगा? बेसिकली LightEnergy क्रिएट होगी, ठीक है ना। तो if the temperature of a body is raised, it start emitting heat energy in all the direction. सारे डायरेक्शन में वो हीट एनर्जी देना स्टार्ट कर देगी। फिर क्या होगा, अगर उसके बावजूद फर्दर आप टेम्परेचर को बढ़ाते जाते हो, if further temperature is raised, एक ऐसा स्टेट आएगा जहाँ पे वो बॉडी हमें दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। इसका मतलब क्या है, इस समय वो बॉडी हीट रेडिएशन के साथ लाइट भी इमिट कर रहा है जब हम फर्दर टेम्परेचर बढ़ाएँगे। क्लियर है बात? ये जो प्रीवियसली मैंने बोला था उसी बात को यहाँ पे लिखा गया है। अभी क्या बात हुई कि कितना एनर्जी रेडिएट करेगा कोई हीटिंग, मतलब कोई हॉट बॉडी, ये किस पे डिपेंड करेगा? जल्दी बोलो, कितना एनर्जी रेडिएट करेगा ये किस पे डिपेंड करेगा? जल्दी बोलो यार, कितना, किस पे डिपेंड करेगा बोलो? टेम्परेचर पे। हीट मतलब टेम्परेचर पे, बोलो हाँ या ना? कोई बॉडी कितना एनर्जी रेडिएट करेगा, तो स्टार्टिंग में जब आपने उसे गर्म किया तो सबसे पहले उसने क्या करा, हीट एनर्जी रिलीज करी। फर्दर आपने उसे गर्म किया तो फिर उसने क्या किया, लाइट को इमिट करना स्टार्ट कर दिया, लाइट इमिट करना स्टार्ट कर दिया। इसका मतलब जो एनर्जी रेडिएट करेगा वो कहीं ना कहीं किस पे डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर पे। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो बताओ कि जो एनर्जी का रेडिएशन है, जो एनर्जी निकलेगा, जो एनर्जी निकलेगा वो टेम्परेचर से कैसे बिलोंग करता है। तो that relation is what, E is equal to sigma T के पावर फोर, जिसको क्या बोलते हैं, द स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ। सुनते जाओ लिखते जाओ। ई क्या है, ई बेसिकली एक एनर्जी है, एनर्जी रिलीज होगा, ठीक है ना। किसी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाओगे तो कितना ज्यादा एनर्जी रिलीज होगा, यही रिलेशन बताता है कौन, स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ, ठीक है। देखो यहाँ पे अब उसको it states that total radiant heat output emitted from a surface is proportional to its absolute temperature to the fourth power. मतलब जो रेडिएटेड हीट होगा, हीट एनर्जी होएगी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी के पावर कितना होगा, ये रिलेशन याद रखना है। टी के पावर कितना होगा, जल्दी बोलो, कितना एनर्जी, कितना हीट एनर्जी रिलीज होगा, ये टी के पावर प्रोपोर्शनल होगा टी के पावर फोर, कितना होगा, प्रोपोर्शनल होगा टी के पावर फोर, ठीक है ना। मतलब अगर कोई क्वेश्चन सिंपल सा पूछे कि अगर मैं टेम्परेचर डबल कर दूँ, अगर मैं टेम्परेचर डबल कर दूँ तो बताओ कितने टाइम हीट जो एनर्जी रिलीज होगा कितने टाइम बढ़ जाएगा, जल्दी बोलो। अगर मैं टेम्परेचर डबल कर देता हूँ तो जो एनर्जी होगा वो कितने टाइम बढ़ जाएगा, बोलो 16 टाइम्स। कितने टाइम बढ़ जाएगा? 16 टाइम्स बढ़ जाएगा। क्लियर है बात? तो इस बात को यहाँ पे आ रहा है। Sigma is what? Stefan constant, ठीक है ना, स्टीफन कांस्टेंट। ये पेज क्लियर है सबको? आगे बढ़ जाएँ। मतलब ये स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ हमें क्या बताते हैं? हमें ये बताते हैं कि अगर आप किसी बॉडी का टेम्परेचर में टी का चेंज, मतलब टी है तो वो कितना एनर्जी रिलीज करेगा, कितना हीट एनर्जी रिलीज करेगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। ठीक है, अभी हमने टेम्परेचर और एनर्जी में रिलेशन देख लिया। अब एक आता है WeinsDisplacementLaw, एक आता है WeinsDisplacementLaw, क्योंकि हमें कौन सा ऑब्जेक्ट दिखेगा कौन सा ऑब्जेक्ट नहीं दिखेगा ये डिसाइड करता है। ये डिसाइड कैसे होता है? With the help of wavelength, with the help of wavelength. तो इसका मतलब अगर वो बॉडी जब आप गर्म कर रहे थे, अगर वो गर्म करने के बावजूद हमें नहीं दिख रहा था, इसका मतलब क्या है कि वो एक ऐसे वेवलेंथ की एनर्जी रिलीज कर रहा था जो हमारे विजिबल रेंज में नहीं था। बोलो हाँ या ना? क्योंकि एनर्जी रिलीज तो कर रहा था बट वो हमें नहीं दिख रहा था, इसका मतलब वो हमारे रेंज में नहीं था। यस या नो? बोलो यार, तभी नहीं देख पा रहे थे ना हम, क्योंकि एनर्जी तो रिलीज कर रहा था वो, बट हम नहीं देख पा रहे थे। क्यों नहीं देख पा रहे थे? क्योंकि हमारे रेंज में नहीं था। T is what? Absolute temperature, और B is what? WeinsDisplacementConstant, जिसकी वैल्यू कितनी होती है? इतनी। ठीक है, खैर अब यहाँ से हमें याद क्या रखना है, पहले, पहला पॉइंट क्या याद रखना है कि टेम्परेचर और वेवलेंथ में रिलेशन कौन देता है? Answer is WeinsDisplacementLaw. Second point क्या याद रखना है कि अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो जो वेवलेंथ प्रोड्यूस होएगी वो लार्ज वेवलेंथ होएगी या स्मॉल वेवलेंथ होएगी? जल्दी बोलो, लार्ज वेवलेंथ होएगी या स्मॉल वेवलेंथ होएगी? समझते जाओ चीजें, यहाँ समझते जाओगे ना तो आगे चल के तुम्हें बहुत आसान लगेगा, फिर रटने वाली चीजें नहीं आएँगी, सारी चीजें ना एक दूसरे से कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना। तो आप, आप बस एक रिक्वेस्ट है कि फोकस से सुन लेना बस, ठीक है ना। तो टेम्परेचर जैसे बढ़ाएँगे वैसे क्या होगा, हमारा जो वेव मतलब जो हीट जो हमारा क्या होगा, हीट, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्रिएट होगी, जो ElectromagneticRadiation क्रिएट होगी, रेडिएशन मतलब लाइक वो कुछ इस तरीके से वेवफॉर्म होंगी, वो जो रेडिएशन क्रिएट होंगी उसका कुछ ना कुछ क्या होगा, वेवलेंथ। सर ये वेवलेंथ क्या होता है पहले ये बता दो, फिर आगे बात करो। देखो यार, जैसे वेवलेंथ क्या है ना, जैसे ये देखो, देखो ये यहाँ से यहाँ तक का एक साइकिल से यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस होता है ना, that is what, that is lambda, that is wavelength. तो या तो पीक से पीक का डिस्टेंस, या तो पीक से पीक का डिस्टेंस, ठीक है ना, या तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस, इसको क्या बोलते हैं एनीवन? इसको थर्स्ट बोलते हैं ना, आई थिंक, यस नो। अच्छा, क्रेस्ट एंड थ्रू, चलो खैर, तो जो पीक से पीक का डिस्टेंस, मतलब एक तरीके से एक टाइम पीरियड में एक, मतलब अच्छा यहाँ से यहाँ तक जाने में जो समय लगा होता है उसको क्या बोलते हैं, जल्दी बोलो। यहाँ से यहाँ तक जाने में जो समय लगा होता है, एक साइकिल कंप्लीट करने में जो समय लगा होता है, that is what, time period. बोलो हाँ या ना, that is what, time period. और ये जो डिस्टेंस इसने ट्रेवल कर लिया, ठीक है, जो इसने डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया, that is what, wavelength, that is what wavelength. Sir ये टी और लेमडा बराबर है क्या? नहीं। जब आप ए वेवफॉर्म टाइम के रिस्पेक्ट में देखोगे तब आप इस डिस्टेंस को क्या बोलोगे, तब इस डिस्टेंस को क्या बोलोगे, मतलब तब इस डिस्टेंस को क्या बोलोगे, टाइम पीरियड। जब आप एक ग्राफ यक्स के रिस्पेक्ट में, मतलब डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में देखोगे, तब आप इस डिस्टेंस को क्या बोलोगे, लेमडा। आ रही बात समझ में? बोलो हाँ या ना? ठीक है, चलो अब ध्यान से देखो, ये जो वेवफॉर्म है, ये किस, ये किस, कौन सा वेवफॉर्म है, लाइट का, लाइट का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेवफॉर्म, ये लाइट का। अच्छा कोई बताएगा अभी ये जो लाइट है किस स्पीड से चल रही है, लाइट किस स्पीड से चल रही है? सपोज वी वेलोसिटी से, एंड वी वेलोसिटी की क्या कितनी होती है, that v velocity is equal to, anyone, that v velocity is equal to velocity of light which is three into ten के पावर एट मीटर पर सेकेंड। बोलो हाँ या ना? ये जो वेवफॉर्म आपका आगे चल रहा है, मोशन कर रहा है, थ्री इंटू टेन के पावर एट से आगे बढ़ रहा है, डन। तो वेलोसिटी ऑफ लाइट या फिर तो ये जो वेवफॉर्म है इसकी वेलोसिटी मैंने v से रिप्रेजेंट कर दिया। वो बात अलग है कि v की वैल्यू किसके बराबर है, c के बराबर है, and what is the value of c, three into ten के पावर एट मीटर पर सेकेंड। क्लियर? अब एक बात बताओ यार, अगर ए वेवफॉर्म v velocity, v velocity से चल रहा है, अगर ए वेवफॉर्म v velocity से चल रहा है तो इस टी टाइम में, इस टी टाइम में वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगा? या फिर दूसरे तरीके से ध्यान से सुनो, अगर मैं बोलूं कि ये डिस्टेंस है दैट इज लेमडा, तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है? What is distance? Distance equal to what? Speed upon time. बोलो हाँ या ना? Distance equal to, sorry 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 sorry, देखो, uh, speed equal to what? Speed equal to what? Distance upon time. Clear है क्या? Speed equal to what? Distance upon time. अब एक बात बताओ, इस वेवफॉर्म की स्पीड है कितनी? Suppose that is v, suppose that is v, और डिस्टेंस लेमडा डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लगा होगा? लेमडा डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लगा होगा? कैपिटल टी। बोलो यार, लेमडा डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लगा होगा? Capital T. What is lambda? Lambda है क्या? अब तो ये भी भूल गए होगे। What is lambda? What is lambda? बोलो। वेवलेंथ। लेमडा क्या था? वेवलेंथ। यस या नो? लेमडा क्या है? दैट इज वेवलेंथ। ठीक है, चलो, और ए आपका क्या है? That is time period, that is time period. तो जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है, जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है that is what? Lambda by T, और one upon T is equal to what? F. बोलो हाँ या ना? One upon T is equal to what? F. तो क्या मैं v is equal to lambda F लिख सकता हूं क्या? V is equal to lambda F, ठीक है, v is equal to lambda F. What is the conclusion? Conclusion सुनो ध्यान से कि जो वेलोसिटी ऑफ लाइट है अगर भी है, अगर भी है और उसका वेवलेंथ लेमडा है, अगर उसका वेवलेंथ लेमडा है, टाइम पीरियड टी है, तो ए रिलेशन होगा। और अगर फ्रीक्वेंसी में बात करें तो ए होगा। एक बात बताओ, v is equal to what? C, and C is equal to what? 3 into, एक मिनट, थ्री इंटू टेन के पावर एट, और जो कि क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू, जो कि क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू, ठीक है ना, जो कि क्या है, कांस्टेंट वैल्यू। तो क्या यहाँ पे ऐसा बोला जा सकता है क्या, lambda into frequency is constant? बोलो हाँ या ना, बताओ यार। Lambda into frequency is equal to constant, किसी को कोई समस्या है? ये जो यहाँ पे लाइन मैंने लिखी है, किसी को कोई समस्या? लेमडा इंटू, राइटिंग ही नहीं बन रहा, lambda into F is equal to constant, done. या फिर ऐसे बोल सकता हूँ, lambda is inversely proportional to F, lambda is inversely proportional to F. मतलब जिस वेवफॉर्म की वेवलेंथ ज्यादा होगी उस वेवफॉर्म की फ्रीक्वेंसी क्या होगी, कम। यस नो, ठीक है। जिस वेवफॉर्म की वेवलेंथ ज्यादा होगी उस वेवफॉर्म की फ्रीक्वेंसी कम होगी, या फिर ऐसे बोलो जिस वेवफॉर्म की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी उस फ्रीक्वेंसी की वेवलेंथ कम होगी। अभी सब मिक्स होने वाला है, ठीक है ना, तो ध्यान से सुनते चलो बस। यहाँ तक लिख लिया क्या? चलो इधर देखो, आ जाओ इस पे। तो वेन्स डिस्प्लेसमेंट हमें क्या बता रहा है, हमें टेम्परेचर और वेवलेंथ में रिलेशन बता रहा है। अच्छा, ये टी कंफ्यूज मत हो जाना कि ये टी वो टाइम पीरियड वाला है, टाइम पीरियड वाला है क्या? टाइम पीरियड वाला है नहीं, ठीक है ना। That is what, that is temperature, that is temperature. अच्छा एक बात बताओ, अब जहाँ यहाँ तक आप समझे हो, अब सारी चीजों को थोड़ा सा, इतनी चीजों को पहले अपन बांध लेते हैं। अगर हम किसी ब्लैक बॉडी या फिर किसी बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो उससे जो उसकी रिलीज्ड एनर्जी होएगी दैट विल व्हाट, इंक्रीज या डिक्रीज? जल्दी बोलो। जो उसके अंदर, जो उससे एनर्जी रिलीज होएगी वो क्या होएगी, इंक्रीज या डिक्रीज? जल्दी बोलो, क्या कर रहे हो, अभी तो पढ़ाया।
क्या होगा? इंक्रीज। एक किस रिलेशन से बात हो रही है, किस रिलेशन से बात हो रही है, नाम बताओ उस रिलेशन का। टेम्परेचर बढ़ाने से एनर्जी ज्यादा रेडिएट करेगा, एक किस रिलेशन से बात कर रहा हूं मैं? Stefan Boltzmann law, very good. चलो, अगर आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, अगर आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो तो जो उस वेवफॉर्म की वेवलेंथ होएगी, जो उस वेवफॉर्म की वेवलेंथ होएगी दैट इज लेमडा, बताओ इंक्रीज करेगी डिक्रीज करेगी? जल्दी बोलो। That will what? Decrease. That will what? Decrease. अब एक बात बताओ, अगर अच्छा एक कौन बता रहा है, ए रिलेशन हमें कौन बता रहा है कि टेम्परेचर बढ़ाने से वेवलेंथ क्या होगा, कम हो जाएगा। चलो WeinsDisplacementLaw, तीसरी पॉइंट। इसका मतलब अब देखो मु-, मेरे पास टेम्परेचर और फ्रीक्वेंसी में रिलेशन तो नहीं है, बट क्या मैं ये बोल सकता हूं कि अगर वेवलेंथ डिक्रीज हो रहा है तो फ्रीक्वेंसी क्या होगा? जल्दी बोलो, फ्रीक्वेंसी क्या होगा? इंक्रीज। बोलो हाँ या ना। अगर वेवलेंथ डिक्रीज हो रहा है तो फ्रीक्वेंसी क्या होगा? इंक्रीज। तो क्या मैं ऐसे बोलूं कि जब हम किसी बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो उससे जो वेवफॉर्म रिलीज होएगी उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी? क्या इस कंक्लूजन तक पहुंच पा रहे हो आप? बोलो यार, टेम्परेचर बढ़ाने से उस वेवफॉर्म की फ्रीक्वेंसी रिलीज हो, मतलब इंक्रीज होगी, इस रिलेशन, इस कंक्लूजन तक हम पहुंच पा रहे हैं क्या? ठीक है, ठीक है, चलिए। अच्छा, ये जो रिलेशन था ये कहां से आया था? ये लेमडा और एफ वाला रिलेशन कहां से आया था? तो हमने क्या देखा था, lambda into frequency that is equal to what? Constant. Yes no? Lambda into frequency that is equal to what? Constant. Constant की वैल्यू किसके बराबर थी? कांस्टेंट की वैल्यू किसके बराबर है? Velocity of light. Velocity of light that is what? Three into ten के पावर एट। चलो डन, यहां तक हमें बात समझ में आ गई। आगे देखो यार, अब सारी चीजों को यहाँ पे इंप्लीमेंट है। अब देखो, अगर आपने अब इतनी सारी चीजें समझी है ना, तो आपके लिए यहाँ पे रटने के लिए कुछ है ही नहीं। और अगर आपने अभी तक सिर्फ देखा है तो अब यहाँ से आप रटने के लिए तैयार रहो। देखो, ये है आपका ElectromagneticSpectrum, ElectromagneticSpectrum जो आपके सामने है। मे बी सारी चीजें नहीं दिख रही होंगी, बट जो चीजें मुझे दिखानी होंगी मैं जूम कर दूँगा, टेंशन मत लो, ठीक है। तो क्या है यहाँ पे, द ElectromagneticSpectrum ए बेसिकली। अब देखो हो क्या रहा है, अगर आप यहाँ पे ध्यान दो, अगर आप यहाँ पे ध्यान दो तो ये जो Wavelengths है इस साइड या इस वाले एरिया में, बताओ जरा Wavelengths लार्ज है या स्मॉल है, जल्दी बोलो। Wavelengths ही क्या है, जब साइकिल रिपीट होगा उसके बीच का डिस्टेंस, जल्दी बोलो Wavelengths स्मॉल है या Wavelengths लार्ज है इस रीजन में जो मैंने मार्क किया हुआ है। Wavelengths क्या है, Wavelengths स्मॉल है या Wavelengths लार्ज है? Wavelengths बहुत ही ज्यादा क्या है, स्मॉल है यार, साफ साफ दिख रहा है, यस या नो? देखो ना, देखो पीक से पीक का डिस्टेंस इतना आ रहा है, और इधर देखो पीक से पीक का डिस्टेंस इतना जा रहा है, तो पीक से पीक का डिस्टेंस ही तो Wavelengths होता है। क्लियर है क्या? ठीक है, चलो अब यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे इधर अपन इधर जा रहे हैं, किधर, यहाँ पे, तो वैसे क्या हो रहा है, Wavelength, Wavelength कम हो रहा है। अच्छा, Wavelength कम हो रहा है, इसका मतलब टेम्परेचर क्या हो रहा होगा, इंक्रीज या डिक्रीज, ये बता दो। Wavelength कम हो रहा है मतलब टेम्परेचर क्या हो रहा होगा, इंक्रीज। टेम्परेचर क्या हो रहा होगा, इंक्रीज, ठीक है ना। टेम्परेचर क्या हो रहा होगा, इंक्रीज, और Wavelength क्या हो रहा है, कम। और कहीं ना कहीं जो फ्रीक्वेंसी होएगी वो क्या हो रहा होगा, जल्दी बोलो, फ्रीक्वेंसी क्या हो रही होगी, वो भी क्या हो रही होगी, इंक्रीज हो रही होगी। यस या नो, इंक्रीज होएगी। अब एक बात बताओ, फिर टेम्परेचर अगर बढ़ रहा है, टेम्परेचर अगर बढ़ रहा है तो एनर्जी के बारे में क्या ख्याल है, वो भी तो बढ़ ही रहा होगा, बोलो हाँ या ना। अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो एनर्जी भी तो क्या हो रहा होगा, बढ़ रहा होगा। तो यहाँ पे अगर मैं ये बोलूं कि ये जो पॉइंट है इसकी Wavelengths शॉर्टेस्ट है, शॉर्टेस्ट Wavelength, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि फ्रीक्वेंसी हाईएस्ट होगी? बोलो हाँ या ना।
अगर वेवलेंथ शॉर्टेस्ट है तो फ्रीक्वेंसी हाईएस्ट होगी। फ्रीक्वेंसी हाईएस्ट तब क्रिएट होगी जब टेम्परेचर मैक्सिमम पे ले जाएँगे। बोलो हाँ या ना। मतलब हम बहुत ज्यादा टेम्परेचर बढ़ा देंगे तब भी हमें मतलब टेम्परेचर बढ़ाने से फ्रीक्वेंसी क्या हो रही है, बढ़ रही है। ठीक है क्या? ठीक है, अब देखो जरा एक ध्यान से सुनना मेरी बात। ये है आपका विजिबल स्पेक्ट्रम, जिसमें अगर वेवलेंथ इस रेंज में आया तो आप देख पाओगे। मतलब क्या है कि अगर कोई वेवफॉर्म आप देख पा रहे हो, अगर कोई वेवफॉर्म आप देख पा रहे हो और उस बॉडी का टेम्परेचर मैं बढ़ाते चला जाऊँ तो उसके बाद विजिबल के जस्ट बाद बताओ जरा वो कौन सा वेवफॉर्म प्रोड्यूस करेगा, अल्ट्रावायलेट या फिर इंफ्रारेड? जल्दी बोलो। अगर मैं विजिबल स्पेक्ट्रम में कोई वेवलेंथ है और मैं टेम्परेचर बढ़ा रहा हूं तो बताओ किस में जाएगा, अल्ट्रावायलेट में या इंफ्रारेड में? जल्दी बोलो, किसमें, किसमें जाएगा? अरे इधर जाने पे टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं ना यार, क्या कर रहे हो? किसमें जाएगा? अल्ट्रावायलेट में। समझ लो, लिखने के लिए तो कुछ है ही नहीं, रिप्लाई करो, रिप्लाई करो साथ साथ में बस, ठीक है ना। समझने के लिए तो मतलब लिखने के लिए तो अभी कुछ है ही नहीं, समझ लो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो हमने क्या देखा कि अगर कोई एक बॉडी है जो हमें इस रेंज में वेवफॉर्म दे रही है, वेवलेंथ दे रही है, हम देख पा रहे हैं, अगर उसका टेम्परेचर हम फर्दर इंक्रीज कर दें तो अल्ट्रावायलेट में चला जाएगा। और क्या हम अल्ट्रावायलेट रे को देख पाते हैं क्या? क्या हम यूवी रेज को देख पाते हैं? तो आंसर इज नो, नहीं देख पाते हम। यस या नो? आ रही बात समझ में? मतलब कोई वेवफॉर्म है जिसको आप देख पा रहे हो तो इसका मतलब वो विजिबल स्पेक्ट्रम में है, और फर्दर अगर मैंने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो वो चला जाएगा अल्ट्रावायलेट में और आप उसे नहीं देख पाओगे। अच्छा सर घटा दें तब, सर घटा दे तब, चलो मान लो आपने टेम्परेचर घटा दिया, टेम्परेचर जैसे ही आपने घटाया तो अभी भी क्या होगा, विजिबल स्पेक्ट्रम से बाहर निकल के वो किसमें चला जाएगा? जल्दी बोलो, विजिबल से बाहर निकल के किसमें चला जाएगा? वो इंफ्रारेड में। किसमें चला जाएगा? इंफ्रारेड में। टेम्परेचर घटा रहे हैं, याद रखना, तो इंफ्रारेड को भी आप नहीं देख पाओगे, इंफ्रारेड को भी नहीं देख पाओगे। आ रही बात समझ में? तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमें जो वेवफॉर्म दिखेगी वो सिर्फ किस रेंज में होगी, विजिबल स्पेक्ट्रम में। अगर विजिबल स्पेक्ट्रम में कोई वेवफॉर्म है, टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो अल्ट्रावायलेट में जाएगी या इंफ्रारेड में? जल्दी बोलो, अल्ट्रावायलेट में या इंफ्रारेड में टेम्परेचर बढ़ाने पे?
अल्ट्रावायलेट में। और, और अगर टेम्परेचर घटाएंगे तो हो जाएगा इंफ्रारेड में। डन। अब और टेम्परेचर बढ़ाया तो अल्ट्रावायलेट से किस में चला जाएगा? जल्दी बोलो। अगर और टेम्परेचर बढ़ाया तो अल्ट्रावायलेट से किस में चला जाएगा? एक्स रेज में। और टेम्परेचर बढ़ाया तो किस में चला जाएगा? गामा रेज में। तो अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि ऐसे चार ऑप्शन दे दे, visible spectrum, ultraviolet, X rays, gamma rays, तो बताओ सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है? जल्दी बोलो, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है? गामा की। हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है? गामा की। लोएस्ट लोएस्ट वेवलेंथ या शॉर्टेस्ट वेवलेंथ किसका है? जल्दी बोलो, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ किसका है? गामा का। हाईएस्ट एनर्जी कौन क्रिएट करेगा? हाईएस्ट एनर्जी कौन क्रिएट करेगा? अगेन गामा क्रिएट करेगा। समझ में आ गया? क्लियर है बात? ठीक है, चलो। तो अब हमने क्या देखा, हमने यहाँ पे क्या देखा, एक बार फिर से समझते हैं, थोड़ा सा फिर से पीछे आते हैं। क्या है कि जैसे जैसे हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो वेवलेंथ घटेगी, वेवलेंथ घटेगी तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो मतलब टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, या फिर टेम्परेचर बढ़ा हुआ है तो एनर्जी ज़्यादा होगी, ठीक है ना। अगर आपको ये गामा एक्सरे अल्ट्रावायलेट का समझ में आ गया ना तो विवग्योर में कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। साइंस में भी पूछा जाता है क्वेश्चन, याद रखना, ठीक है ना। अब ध्यान से देखो, अगर इसकी वेवलेंथ शॉर्टेस्ट है तो कितनी है? तो जो गा, गामा रेज होती है उसकी जो वेवलेंथ होती है वो कितनी होती है? टेन के पावर माइनस ट्वेल्व मीटर के रेंज में। गामा कितनी होती है? टेल, टेन के पावर माइनस ट्वेल्व मीटर में। एक्सरेज कितना होता है? टेन के पावर माइनस टेन मीटर में, ठीक है ना, मीटर में। अच्छा, अल्ट्रावायलेट कितना है? टेन के पावर माइनस एट, मतलब दो दो घटाते चले जाओ, आप पी के याद कर लो, दो दो घटाते चले जाओ, दैट्स इट, ठीक है। बारह याद कर लो, बारह के बाद दस, दस के बाद आठ, आठ के बाद छह। समझ में आ रहा है क्या? अच्छा, अब यहाँ पे एक चीज देखो, अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा होगा सर वेवलेंथ कितनी वेव कितनी बड़ी, तो देखो जरा, जो अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाया विजिबल से आगे गए, देखो मैं इसको रेफरेंस ले रहा हूं ताकि ना चीजें हमारे लिए दिक्कत ना करें, इसको मैं रेफरेंस ले रहा हूं। रेफरेंस क्यों ले रहा हूं? क्योंकि हम इसी को देख पाते हैं, विजिबल स्पेक्ट्रम में जो वेवलेंथ आती है उसी को देख पाते हैं। मतलब अगर आपके, आपने किसी बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा किया और उसने अपनी जो रेडिएशन क्रिएट करी और उसका वेवलेंथ इस विजिबल स्पेक्ट्रम में नहीं है, तो क्या आप उसे देख पाओगे?
यस या नो? क्या आप उसे देख पाओगे? जल्दी बोलो। अगर वो विजिबल स्पेक्ट्रम में नहीं है तो क्या आप उसे देख पाओगे? नहीं देख पाओगे। तो प्रॉब्लम किस विजिबल स्पेक्ट्रम में है तो प्रॉब्लम किसमें है? वेवलेंथ के बढ़ने से नहीं दिखेगा या वेवलेंथ के घटने से नहीं दिखेगा? सोच समझ के आंसर देना। वेवलेंथ के बढ़ने से नहीं दिखेगा, वेवलेंथ के घटने से नहीं दिखेगा, दोनों से नहीं दिखने वाला है, दोनों से नहीं दिखने वाला। एक लिमिट से ज्यादा हो गया तब भी नहीं दिखेगा, एक लिमिट से कम हो गया तब भी नहीं दिखेगा। ध्यान देना इस बात को, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमें बढ़ने से प्रॉब्लम है, मतलब वो रेंज, सर वो रेंज बता दो पहले है कितनी। रेंज है आपकी 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर, नैनोमीटर में ही याद करेंगे, या फिर एंगस्ट्राम में बात कर लें तो 4000 एंगस्ट्राम से 7000 एंगस्ट्राम। बस इसी रेंज की जो वेवलेंथ होगी वो आपको दिखेगी, इसके अलावा वेवलेंथ आपको नहीं दिखने वाली है। आ रही बात समझ में? ठीक है। अब यहां पे एक बात समझना, एक बात बहुत ध्यान से सुनना मेरी बात। इंफ्रारेड, इंफ्रारेड रेड के बाद आता है, अल्ट्रावायलेट वायलेट के बाद आता है। क्या ये बात वायलेट के पहले आता है? क्या ये बात याद रख सकते हो आप? ध्यान से सुनो मेरी बात। इंफ्रारेड रेड के बाद आता है एंड अल्ट्रावायलेट वायलेट के बाद आता है, वायलेट से पहले आता है। मैं इसलिए बोल रहा हूं ना क्योंकि आपको विबग्योर याद है, यस या नो? क्योंकि आपको विबग्योर याद है तो मैं उसी का फायदा उठाने की कोशिश करूंगा यहां पे। डन, ठीक है। तो देखो जरा, तो मैं यहां पे आपको क्या बता रहा था कि जब आप गामा रेज की बात करोगे तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाती है, हाईएस्ट या लोवेस्ट? मैं बार बार पूछूंगा, कंफ्यूज नहीं होना है, सही सोच समझ का आंसर देना है। फ्रीक्वेंसी इज हाईएस्ट और lowest? Frequency is highest, frequency is highest and wavelength is lowest. अच्छा, वो वेवलेंथ का साइज क्या है? जो जितना साइज होता है एटॉमिक न्यूक्लियस का, ये भी तो लगभग टेन के पावर, अ, फोर्टीन, टेन के पावर ट्वेल्व से टेन के पावर माइनस फिफ्टीन तक होता है ना एटॉमिक न्यूक्लियस का साइज। बोलो हाँ या ना? टेन के पावर माइनस ट्वेल्व से टेन के पावर माइनस फिफ्टीन तक होता है ना, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर थोड़ा सा बैक आते हैं, पीछे आते हैं, वेवलेंथ को बढ़ाते हैं, तब बढ़ाते हैं तो किसके बराबर हो जाएगा? एटम्स के साइज के बराबर हो जाएगा। थोड़ा और बढ़ाते हैं, अल्ट्रावायलेट की जो रेज है वो किसके बराबर हो जाएंगी? मॉलिक्यूल्स के बराबर हो जाएंगे। लेंथ की बात हो रही है, याद रखना। जो विजिबल स्पेक्ट्रम है उसका साइज कितना है, उसके वेवलेंथ की साइज कितना है, जितना है प्रोटोजोआ, अमीबा, प्रोटोजोआ, ये पैरामीशियम, ये सारे होते हैं ना, इ-, इनके बराबर होती है। सर फिर माइक्रोवेव की वेवलेंथ किसके बराबर होती है? आपके बराबर होती है। जितने देखो ना टेन के पा-, आपके बराबर। समझ में आ रहा है क्या?
ठीक है, जो माइक्रोवेव है उसकी जो Wavelengths है किसके रेंज में होती है? आपके हाइट के बराबर। फिर जो रेडियो है, अब देखो यहाँ पे मैं चीजें रिलेट करने की कोशिश करूँगा। रेडियो का जो Wavelengths है वो बिल्डिंग के बराबर, बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स के बराबर होता है। तो अगर जब भी आपके दिमाग में रेडियो आएगा, रेडियो वेवफॉर्म जब भी पूछा जाएगा, आपको दिमाग में क्या रखना है? बिल्डिंग का साइज। और ये साइज किसकी बात हो रही है? फ्रीक्वेंसी की, Wavelengths की? जल्दी बोलो, ये साइज किसकी बात हो रही है? फ्रीक्वेंसी की, Wavelengths की? बोलो यार, किसकी बात हो रही है? Wavelengths की। तो मतलब क्या हुआ कि जो रेडियो है उसकी Wavelengths, रेडियो के जैसे ही आपके सामने रेडियो आएगा, रेडियो वेवफॉर्म आएगा, रेडियो स्पेक्ट्रम आएगा, रेडियो के साथ आपको क्या याद रखना है? बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स। और बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स का साइज क्या होता है? बहुत ज़्यादा होता है। इसका मतलब उसका Wavelengths क्या होगा? ज़्यादा होगा। और अगर Wavelengths ज़्यादा हुआ तो यहाँ से हम बहुत सारे कंक्लूजन निकाल सकते हैं। इसका मतलब अगर Wavelengths हाईएस्ट है, रेडियो का Wavelengths हाईएस्ट है, तो एक बात बताओ यार, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होएगी? हाईएस्ट या लोवेस्ट? जल्दी बोलो, फ्रीक्वेंसी क्या होगी, हाईएस्ट या lowest? That is lowest, that is lowest. Frequency, uh, wavelength highest, frequency lowest. अच्छा, फ्रीक्वेंसी लोवेस्ट, एक बात बताओ, क्या बोलते हैं उसको, टेम्परेचर लोवेस्ट, बट एनर्जी क्या हो जाएगी? Energy is what? Highest, lowest? Energy is what? Lowest. तो यहाँ से हमें कंक्लूजन क्या निकालना है, यहाँ से हमें कंक्लूजन क्या निकालना है? पहले तो आपको टेबल याद करनी पड़ेगी। कौन? ये वाली टेबल। देखो, विजिबल से अगर विजिबल की बात करें, विजिबल की बात करें तो बताना जरा, विजिबल में कौन कौन सा कलर आता है? विबग्योर, यही होता है ना? बोलो हाँ या ना? V I B G Y O R, एक बार बता दो, V I B G Y O R. अब एक बात देखो, अब यहाँ पे ध्यान से सुनना, वायलेट कलर के बाद क्या आएगा? अल्ट्रावायलेट, और रेड के पहले क्या होगा? इंफ्रारेड। डन। तो इन तीनों को याद करने में हमें ज्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है, इन तीनों को याद करने में ज्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है। और एक तरफ रेडियो था, एक तरफ गामा था, ये बात भी हमें याद है क्या? जल्दी बोलो। एक तरफ रेडियो था, एक तरफ गामा था, ये बात भी हमें याद है?
देखो मैं ना प्रैक्टिकली काम करता हूँ, मतलब मैं नहीं चाहता कि मैंने, मैं ऐसे ही लिखवा दूँ तुम्हारे टेबल, मैं बोल दूँ कि याद कर लो, मैं चाहता हूँ कि अभी कभी याद हो जाए, ठीक है ना। एक तरफ रेडियो था, एक तरफ गामा था, ये हमें याद है। विजिबल के एक साइड भी है, एक साइड आर है, उसके थ्रू आर के साइड इंफ्रारेड है और वायलेट के साइड अल्ट्रावायलेट है, ये भी हमें याद है। अब एक बात बताओ, अब यहाँ पे बच रहा है यक्स रेज और माइक्रोवेव, तो यक्स को आप किसके साथ रखोगे, गामा के साथ या रेडियो के साथ? ऐसे वैसे सोच सकते हो, एक्स के साथ किसको रखोगे, एक्स रेज को। नॉर्मली जब अपन पढ़ते हैं एक्स रेज गामा रेज एक साथ पढ़ते हैं, बोलो हाँ या ना, एक्स रेज गामा रेज एक साथ पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अपन एक्स रेज को किसके साथ रखेंगे, गामा रेज के साथ रखेंगे। चलो अब यहाँ पे एक सिंपल सी बात बताओ, ध्यान से सुनना। अभी यहाँ पे पूरा का पूरा अपन इसको कंक्लूड कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे शॉर्टेस्ट वेवलेंथ की, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ की। चलो बताओ कौन सा है जो अभी आ-, जितना अभी आपने पढ़ा है। Shortest wavelength that is what, gamma, that is what, gamma. अब बताओ गामा से बड़ा कौन था, गामा से बड़ा कौन था, देखना नहीं है, ठीक है ना, देखना नहीं है। गामा से बड़ा कौन था, यक्स रेज, ठीक है। गामा से बड़ा यक्स कौन था, यक्स रेज, ओके। यक्स के बाद कौन आया था, याद करो जरा, यक्स के बाद कौन आया था, यूवी, अल्ट्रावायलेट। कौन आया था, यूवी। उसके बाद कौन आया था, उसके बाद कौन आया था, विजिबल स्पेक्ट्रम। अब विजिबल स्पेक्ट्रम में अगर आपको याद हो तो क्या था, विबग्योर, बोलो हाँ या ना, ध्यान से समझो। अब विबग्योर में जो भी है उसे अल्ट्रावायलेट के पास रखना है या रेड वाले के पास रखना है, जल्दी बोलो। विबग्योर में जो भी है उसे किधर रखना है, बोलो यार, किधर रखना है, वायलेट के पास, मतलब यू भी है किधर रखना है, वायलेट के पास। तो इसका मतलब क्या है, V I B G Y O R. अब बताओ रेड के बाद कौन आया था, रेड से ज्यादा वेवलेंथ किसकी थी, दैट इज इंफ्रारेड। इंफ्रारेड के बाद बताओ कौन बच रहा है, एक माइक्रोवेव। कौन बच रहा है, एक माइक्रोवेव। और जस्ट आफ्टर माइक्रोवेव सबसे बड़ी किसकी थी, रेडियो।
अब अगर मैं यहीं पे रेडियो के बारे में बात करूं तो रेडियो का क्या हाईएस्ट था, जल्दी बोलो। रेडियो रिलेट करना है बिल्डिंग से, और बिल्डिंग का साइज बड़ा होता है, मतलब किसकी साइज बड़ी होती है, वेवलेंथ की। और वेवलेंथ अगर हाईएस्ट है तो आप बताओ फ्रीक्वेंसी क्या होएगी, फ्रीक्वेंसी क्या होएगी, लोवेस्ट। फ्रीक्वेंसी क्या होएगी, लोवेस्ट। अगर मैं यहां पे बात करूं तो जल्दी बताओ, नीचे की तरफ आने पे जो वेवलेंथ है वो इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, जल्दी बोलो। नीचे की तरफ आने पे वेवलेंथ क्या हो रहा है, इंक्रीज। और ऊपर की तरफ जाने पे फ्रीक्वेंसी क्या हो रहा है, जल्दी बोलो यार, फ्रीक्वेंसी क्या हो रहा है, इंक्रीज। तो अब यहां से अगर कोई आपसे ये क्वेश्चन पूछे कि बताओ यार, अगर आपसे कोई एक क्वेश्चन पूछे कि बताओ ब्लू का वेवलेंथ ज़्यादा होता है या येलो का, what is the answer? Blue का ज़्यादा होता है या येलो का, what is the answer? Yellow का ज़्यादा होता है। वायलेट कलर का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होता है, वायलेट कलर का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होता है या ऑरेंज कलर का, वायलेट कलर का या ऑरेंज कलर का, वायलेट कलर का। समझ में आया क्या? बोलो यार। क्या हमें पूरा टेबल, पूरा स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम के कितने जितने वेवफॉर्म हैं और स्पेक्ट्रम का जो वेरिएशन है और जो ऑर्डर है वो हमें याद हो चुका है क्या? यस या नो? और अगर याद हो गया तो बहुत अच्छी बात है। क्लियर है सबको? तो इसका मतलब क्या हुआ कि कौन सा हमें जो अलग-अलग कलर दिखाई देते हैं वो किसकी वजह से दिखाई देते हैं? डिफरेंट, जल्दी बोलो, जो डिफरेंट कलर दिखाई देते हैं किसकी वजह से दिखाई देते हैं? डिफ-, डिफरेंट वेवलेंथ की वजह से, डिफरेंट वेवलेंथ की वजह से, ठीक है। चलो अब इधर आ जाओ, एक बार फिर से सारी चीज़ें रिपीट कर लेंगे अपन। क्या है ये आपका रेडियो वेव, रेडियो वेव और ये आपका गामा रेज। अच्छा गामा रेज का वेवलेंथ बताना जरा, टेन के पावर, टेन के power minus twelve, very good. X rays का वेवलेंथ, वेवलेंथ टेन के power minus ten, ultraviolet ten के पावर माइनस एट, ठीक है ना, डन। अब इस VisibleLight के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं थोड़ा डिटेल में। बाकी इंफ्रारेड का हमें पता है, माइक्रोवेव और रेडियो वेव, ठीक है, दैट इज डन।
इधर देखो यार, <clears throat> अगर यहाँ पे हम बात करें किसकी, Wavelength नैनोमीटर में, देखो नैनोमीटर में, नैनोमीटर में अगर सौ नैनोमीटर है तो एंगस्ट्राम में कितना हो जाएगा, एक हज़ार, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। और नैनोमीटर मतलब टेन के पावर माइनस नाइन और एंगस्ट्राम मतलब टेन के पावर माइनस टेन, डन। अब याद कैसे रखोगे ये भी बता दो। जैसे देखो आ, अब यहाँ पे कुछ सोचना पड़ेगा आपको। वे एक बात बताओ, किसकी Wavelength हाईएस्ट है, किसकी Wavelength हाईएस्ट है, वायलेट का या रेड का? That is red का, ठीक है। आप ऐसे याद रखना, आप ऐसे याद रखना, Wavelength का हाई होना हमारे लिए खतरा है, Wavelength का हाई होना हमारे लिए खतरा है, और खतरे का निशान क्या होता है, रेड। ओके, तो क्या है यहाँ पे, Wavelength ज्यादा होना that is dangerous for us, और डेंजर, डेंजर का जो साइन होता है that is red, dangerous, danger का जो साइन होता है that is red, ठीक है ना। ओके, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, यहाँ से हमें शिक्षा क्या मिलती है, क्या याद रखना है कि Wavelength किसका ज्यादा है, रेड का या वायलेट का, रेड का या वायलेट का, that is for red, ठीक है ना। बस इतनी सी बात याद रखनी है, और जब ये याद हो जाएगा तो बाकियों का कोई दिक्कत ही नहीं है। अब हमें इतना पता है कि अगर Wavelength ज़्यादा है तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, सबसे कम। अगर Wavelength ज़्यादा है तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, सबसे कम, ठीक है ना। चलिए, तो अब यहाँ से उम्मीद है कि ये दिक्कत नहीं आनी चाहिए कि कल को पढ़ रहे हो तो तुम्हें याद ही नहीं आ रहा कि किसका Wavelength ज़्यादा था। तो Wavelength ज़्यादा मतलब डेंजरस, डेंजर, हाई Wavelength मतलब डेंजर, यहाँ पे लिख, ठीक है, डेंजरस मतलब डेंजर। और अगर ये डेंजर है तो इसका मतलब रेड, ठीक है ना, बस यहाँ से याद रखना। हाँ आगे देखते हैं यार, तो यहाँ पे Wavelength किसकी ज़्यादा, रेड की। अब दूसरी चीज़ क्या याद रखनी है, चार सौ से सात सौ। दूसरी चीज़ क्या याद रखनी है, चार सौ से सात सौ, याद रहेगा क्या? अच्छा, ये जो चार सौ से सात सौ है नैनोमीटर है एंगस्ट्राम है, जल्दी बोलो, nanometre angstrom, that is nanometre, that is nanometre. अगर एंगस्ट्राम में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, चार हज़ार से सात हज़ार, चार हज़ार से सात हज़ार, यस नो।
चार हज़ार से सात हज़ार, ठीक है। ध्यान से सुनना, जिसको नींद आ रही हो जाओ मुंह धो के आ जाओ, बस एक ही बार में सुनना है सब कुछ। तो चार हज़ार से सात हज़ार तक होता है एंगस्ट्राम में, ठीक है ना। चार सौ से सात सौ क्या, नैनोमीटर, चार सौ से सात सौ दैट इज नैनोमीटर। डन। चलो अब यहाँ पे एक चीज मैंने आपके सामने रखी है, हर एक कलर का वेवलेंथ नैनोमीटर में रख दिया है, एंगस्ट्राम में भी रख दिया है और फ्रीक्वेंसी भी रख दी है। फ्रीक्वेंसी टेरा हर्ट्स में है, मतलब टेन के पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है ना, तो कंफ्यूज मत होना। फ्रीक्वेंसी किसमें है, टेन के पावर माइनस ट्वेल्व। खैर अच्छा एक बात बताओ, अगर आपको वेवलेंथ पता है तो क्या आप फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हो? याद करो, wavelength into frequency equal to what, जल्दी बोलो, wavelength into frequency equal to what, three into ten के पावर एट, यस या नो। तो अगर मुझे वेवलेंथ पता है तो मैं फ्रीक्वेंसी तो निकाल ही सकता हूं ना यार, बोलो हाँ या ना, समझ में आया क्या? अब जैसे मैं बोलूं कि बताओ रेड कलर के लिए, रेड कलर के लिए फ्रीक्वेंसी बताओ, तो थ्री इंटू टेन के पावर एट, वेवलेंथ बोलो जल्दी, बॉर्डर पे था हाईएस्ट, चार सौ या सात सौ, चार सौ या सात सौ, रेड के लिए सात सौ, रेड के लिए सात सौ, तो कितना हो जाएगा three upon seven, three upon seven into ten के पावर सिक्स, ठीक है ना, टेन के पावर सिक्स, मतलब इस तरीके से अपन निकाल सकते हैं। तो किसी का भी जिसका वेवलेंथ हमें याद है उसका हम फ्रीक्वेंसी इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। डन। तो इस फ्रीक्वेंसी को आपको अलग से रटने की ज़रूरत नहीं है। तो सर याद क्या करना है, याद भी ज़्यादा कुछ नहीं करना है, याद बोल भी दूंगा तो कौन सा कर लोगे, बस ये जानो कि एक तो रेड का सात सौ याद रखो, ठीक है, एक रेड का सात सौ याद रखो, एक वॉयलेट का चार सौ याद रखो, ठीक है, ये रेंज है चार सौ से सात सौ जो हमें दिखती है। अच्छा चार सौ से ज़्यादा गया तो अल्ट्रावायलेट या इंफ्रारेड, चार सौ से ज़्यादा गया तो, अच्छा ये क्लियर हो गया, आगे बढ़ जाएं अब। अच्छा ये याद कर लो, अच्छा हाँ एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, देखो यहाँ पे ध्यान दो, ग्रीन के लिए, ग्रीन और येलो के लिए साढ़े पाँच सौ, लगभग साढ़े पाँच सौ के रेंज में होता है, ग्रीन और येलो के लिए साढ़े पाँच सौ याद रखोगे, मतलब अगर बेटर होगा सारे याद कर लेना यार, क्योंकि कई बार पूछा भी गया एग्जाम में ना। तो देखो वायलेट का हमें याद है चार सौ, रेड का याद है सात सौ। अब क्या करते हैं, इंडिगो का साढ़े चार सौ, ब्लू का सा-, अच्छा ये मैं ना एवरेज बता रहा हूँ, रेंज तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, रेंज तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, और बेटर होगा ना आप ये वाली लाइन अपने नोट्स में लिख लेना, ये वाली लाइन, ये दोनों लाइन ना अपने नोट्स में लिख लेना, बाकी मैं अपने तरीके से बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये लिख लेना बस, ये दो, दो कॉलम, बस ये दो कॉलम, ठीक है। खैर, तो इंडिगो 450 से 495, बट 450 के आसपास समझ लो, 495 से 500, 475 समझ लो, पाँच सौ पचास, पाँच सौ से पाँच सौ पैंसठ, पाँच सौ पचास समझ लो, पाँच सौ पैंसठ से पाँच सौ नब्बे, अ, अ, नब्बे एवरेज पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ नब्बे से छः सौ बीस एवरेज छः सौ, छः सौ बीस से सात सौ पचास एवरेज सात सौ, ठीक है, इंफ्रारेड आपका 750 से ज़्यादा। ओके, तो यहाँ पे बात आती है sources of light. Sources of light दो टाइप के होते हैं, एक होता है नेचुरल, एक होता है आर्टिफिशियल। एक होता है नेचुरल, एक होता है आर्टिफिशियल। नेचुरल में कौन-कौन आ जाता है? आपके सूर्य, चंद्रमा और ये आपके स्टार्स, ठीक है, जो तारे होते हैं, जो चा-, चंद्रमा होता है और जो सूर्य होता है, ये आपके नेचुरल सोर्सेज में आ जाते हैं। अब बात आती है आर्टिफिशियल में। तो आर्टिफिशियल में जब बात करें आर्टिफिशियल की, तो आर्टिफिशियल भी फर्दर दो पार्ट में क्लासिफाइड है। आर्टिफिशियल दो पार्ट में क्लासिफाइड है, क्या क्या? एक होता है इलेक्ट्रिकल सोर्सेज ऑफ लाइट, एक होता है non electrical sources of light. एक है इलेक्ट्रिकल सोर्सेज ऑफ लाइट, एक होता है non electrical sources of light. तो बात करें अगर इलेक्ट्रिकल सोर्सेज की, तो इनकैंडेसेंट बल्ब, हर एक बल्ब के बारे में पढ़ना भी है, याद रखना। Halogen bulbs, fluorescent bulbs, LED bulbs, neon signs and laser pointers. These are what? Electrical source of light, electrical source of light. और non electrical source of light, तो जो कैंडल्स है उसे आप बिजली से तो नहीं चला रहे हो, तो that is non electrical source of light. जो ऑयल लैंप है, केरोसिन का हो गया या फिर किसी तरीके से, या फिर जो हेल-, गैस लैंप्स है, gas lamp like halogen type, ठीक है, वो क्या हो जाएँगे? Non electrical sources of light. और येलो, ग्रीन और येलो, ठीक है ना, ग्रीन और येलो। तो अगर क्वेश्चन ए पूछा जाए कि ह्यूमन आईज, देखो कि, कितने क्वेश्चन पूछे जाएँगे। पहला क्वेश्चन क्या कि क्या हमारी आँखें सभी कलर को लेकर के इक्वल सेंसिटिव होती हैं, यस या नो? पहले ये बताओ, यस या नो? नहीं, ठीक है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, जो अगर सेंसिटिव किस कलर, मतलब सेंसिटिविटी किस पे डिपेंड करती है, तो ये डिपेंड करती है Wavelength पे। किस पे डिपेंड करती है? Wavelength पे डिपेंड करती है। अच्छा, किस Wavelength के लिए हमारी आँखें सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं तो 550 नैनोमीटर के आसपास या 555 नैनोमीटर के आसपास की जो भी वेवलेंथ होगी। अब इस रेंज में कौन-कौन सा कलर आ जाता है? Green, yellow. अब देखो एग्जाम में, एग्जाम में तीन क्वेश्चन मैंने अलग-अलग देखा है। देखो एक जगह आंसर पता है क्या था, मतलब कि किस कलर के लिए हमारी आँखें सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं। एक जगह आंसर था येलोइश ग्रीन, येलोइश ग्रीन, एक जगह आंसर था ग्रीन और एक जगह आंसर था येलो। सर फिर हम क्या याद रखेंगे? तो सबसे पहले अगर आपको आंसर में ए दिखा येलोइश ग्रीन तो आप इस पे जाओगे, सेकंड पे किस पे जाओगे? ग्रीन पे जाओगे, थर्ड पे आप किस पे जाओगे? येलो पे जाओगे। और मोस्ट प्रोबेबली एक ही, मतलब इन तीनों में से कभी-कभी एक ही में रहेगा तो आप उसे लगा दोगे। समझ में आया क्या? जल्दी बोलो यार। अगर येलो, येलोइश ग्रीन ऑप्शन में ना हो तो आप आंसर क्या टेक करोगे? कौन से कलर हमारी आँखों के लिए सबसे ज़्यादा सेंसिटिव हैं? बोलो ग्रीन, दैट इज ग्रीन. अगर ग्रीन भी ना हो ऑप्शन में तब आप किस पे जाओगे? येलो पे। ठीक है, देखो मैं यहाँ पे उस पर्सपेक्टिव से नहीं बता रहा, मैं सिर्फ एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ ना, ठीक है, कि मैं यहाँ पे रिजिड हो जाऊँ, नहीं नहीं तुम हमेशा ग्रीन पे लगाना, तो कल को चीज़ें येलो इस ग्रीन आ जाएगा तो वहाँ पे आप गलत कर जाओगे। तो इसलिए मैं थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी यूटिलाइजेशन में आपको रखना पड़ेगा। डन। अच्छा, अगर कोई ये बोले कि क्या जैसे जैसे वेवलेंथ बढ़ रहा है हमारी सेंस, आँखों की सेंसिटिविटी इंक्रीज हो रही डिक्रीज हो रही, जल्दी बोलो, इंक्रीज हो रही डिक्रीज हो रही है, जैसे जैसे वेवलेंथ बढ़ रहा है तो सेंसिटिविटी पहले तो इंक्रीज हुई बट बाद में क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। बोलो हाँ या ना? डिक्रीज नहीं बोलोगे यार, डिक्रीज सिर्फ डिक्रीज नहीं बोलोगे, यस या नो? डिक्रीज तो तब बोलते ना जब आपकी वेवफॉर्म कुछ ऐसे दिखती, यस या नो? तो देखो यार वेवफॉर्म है तो आपके सामने पूरा का पूरा, तो पहले सेंसिटिविटी क्या हो रही है, इंक्रीज, फिर उसके बाद क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। यार ये वेवफॉर्म, ये जो, ये जो सारे फिगर के थ्रू मैं क्यों बता रहा हूँ, मैंने इसको ऑनलाइन क्यों पढ़ा रहा हूँ, मैं इन्हीं चीज़ों की वजह से ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ। अब इतने कलर के मार्कर नहीं ला सकता ना मैं बोर्ड पे, और मार्कर ला भी दिया तो फिर क्या करूँगा, मतलब इतने टाइम लग जाएगा ड्रॉ करने में। आ रही बात समझ में? खैर, तो इस सेंसिटिविटी ऑफ ह्यूमन आईज ये कॉन्सेप्ट क्लियर है सबको? बोलो यार। Average human eye is most sensitive to your wavelength of 550 nanometre. अच्छा एक बात और, डार्कनेस कंडीशन में जो हमारी आँखें होती है 507 नैनोमीटर के लिए ज़्यादा सेंसिटिव हो जाती हैं, 507 नैनोमीटर के लिए, ठीक है। ये मुझे एक जगह दिखा था तो मैंने इसको भी रख लिया, ठीक है। और सबसे ज़्यादा सेंसिटिव किस कलर के लिए होती है, तो येलोइश ग्रीन और ग्रीन के लिए, सेकेंड नंबर पे ग्रीन। लास्ट में अगर ये दोनों ऑप्शन में ना दिखे तो आप येलो लगा के आ जाना।
डन। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि एक येलो लाइट है, एक रेड लाइट है, बताओ दोनों में से आपको ज्यादा अपीयर कौन होगा, व्हाट इज द आंसर? ज्यादा अपीयर कौन होगा, येलो या रेड? बोलो, येलो।